Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube channel जीवन जीने की कला में। दोस्तों, आप सभी ने कई लोगों को देखा होगा कि उनका शरीर पतला रहता है। जी हाँ, शरीर दुबला पतला रहता है, लेकिन उनका पेट निकला हुआ रहता है, जो कि बिल्कुल भी देखने में अच्छा नहीं लगता है, भद्दा लगता है। शरीर पतला और पेट बाहर निकला हुआ, तो कैसे सिर्फ पेट को कंट्रोल करें कि वो बढ़े ना ऐसे अनावश्यक रूप से या ऐसे बेडौल ढंग से जो कि देखने में बुरा लगता है। तो आइए आज के इस एपिसोड में केवल पेट की चर्बी को कंट्रोल करने के बारे में हम सभी जानते हैं, कैसे घरेलू औषधियों के द्वारा आप सभी इसे कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले आप अजवाइन का प्रयोग कर सकते हैं। जी हाँ, सुबह शाम दोनों टाइम आपको खाना खाने के पाँच मिनट के बाद 100 मिलीग्राम अजवाइन को चबा चबा करके खाना है। जी हाँ, ध्यान रखें कि चबा चबा करके खाना है, आपको डायरेक्ट निगलना नहीं है, अन्यथा फ़ायदा नहीं होगा। इसके अलावा दूसरी औषधि है सौंफ। जी हाँ, अपनी रोज़ की दिनचर्या में सौंफ का इस्तेमाल ज़रूर करें। दिन में कम से कम दो बार सौंफ का सेवन करें, इससे आपको शर्तिया लाभ होगा। इसके अलावा आंवला कैंडी भी बहुत उपयोगी है। आंवला कैंडी का लगातार सेवन करने से पेट की चर्बी को कम किया जा सकता है। इसके अलावा टमाटर, जी हाँ, खाने में सलाद के रूप में लाल टमाटर का सेवन करें, इसके सेवन से पेट की चर्बी कम हो जाती है। लेकिन ध्यान रखें, अगर आपको स्टोन है यानी कि आपको पथरी की समस्या है तो आपको टमाटर का सेवन नहीं करना है। इसके अलावा अगली औषधि है जल। जी हाँ, हर रोज़ कम से कम तीन से चार लीटर पानी का सेवन जरूर करें। तुरंत खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना है, कम से कम आधे घंटे या एक घंटे के बाद ही पानी पीना है, या खाना खाने से पहले भी जब पानी पीना हो तो आधे एक घंटे बाद ही और आधे एक घंटे पहले ही पीना है, तो ही आपको पानी का लाभ होगा। और पानी को मुंह में घुमा करके पीना है, पानी डायरेक्ट कटघटा करके नहीं पीना है, तो आपको शर्तिया लाभ होगा। तो ये आज की जानकारी रही आपके वजन को कंट्रोल करने से रिलेटेड। इसके अलावा कुछ क्विकली जान लेते हैं, बातों का ध्यान रखना होता है वजन को कंट्रोल करने के लिए, वो हैं आदतें रात को देर रात तक जगने वाली। जी हाँ, रात को अगर देर रात तक जगते हैं तो आदत छोड़ दीजिए। रात को ज़्यादा खाना खाते हैं तो ये आदत छोड़ दीजिए। सुबह आप ब्रेकफास्ट में खाना अच्छा लीजिए, डाइट लीजिए, रात को खाना हल्का कर दीजिए। इसके अलावा रात का खाना सोने से दो घंटा पहले खाया कीजिए, मोटापा नहीं बढ़ेगी जल्दी। इसके अलावा आप सभी अपनी फूडिंग हैबिट्स को थोड़ा ठीक कर लीजिए, यानी कि सिलेक्टेड चीज़ों को खाइए। जब आपको वज़न कम करना है तो आप ध्यान रखें कि पिज़्ज़ा, बर्गर और बहुत ज़्यादा मसालेदार चीज़ों को और ऑयली चीज़ों को तवज्जो न दें उस समय पर कम से कम, तो आप स्वस्थ रह सकते हैं, आपका वज़न आसानी से जल्दी से कम हो जाएगा। ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए, जो कि वजन कंट्रोल करने से रिलेटेड रहा। आपके मन में कुछ सवाल हैं तो लिख भेजिए, हम उन टॉपिक्स पर आने वाले दिनों में आपके लिए वीडियो ज़रूर बना देंगे। साथ ही साथ आप सभी अंत तक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वीडियो को अंत तक देखा आप सभी ने, इस बात की बेहद खुशी है हमें, दिल से धन्यवाद आप सभी का। साथ ही साथ वीडियो को आप सभी लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर करें ताकि फैमिली मेम्बर्स, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को वीडियो आसानी से मिल पाए। आपका केवल कुछ सेकंड्स लगना है, लेकिन हो सकता है बहुत सारे लोगों को इससे लाभ प्राप्त हो जाए। तो कर दीजिए वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट। इसके अलावा आप चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाइए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। मिलते हैं आप सभी से नए एपिसोड में नई तरह की जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।